नए बर्स में नई पहल हो और जो पहली अब तक थी अनसुल जी अब वो सररो इनी सुबकामनाओं के साथ आप सभी को नब बर्स की ठेर सारी सुबकामना है साथियों जब भी नया वर्स आता है तो हम भहुत ही प्लानिंग बनाते हैं सोचते हैं कि ये करेंगे ये छोड़ देंगे ये नया सुरू करेंगे लेकिन एक दो दिन काफी जोस रहता है लेकिन जैसे जैसे धीरे धीरे तारीक भढ़ती है साथियों जितना कठिन नई आदतों को अच्छी आदतों को सुरू करना है उतना ही कठिन पुरानी आदतों को बुरी आदतों को छोड़ना है अगर हमने भी कोई बुरी आदत अपना रखे तो हम उन्हें किस तरह छोड़ सकते हैं या फिर कुछ नयाच्छा करना चाहते हैं तो किस तरह शुरू करेंगे चलिए एक छोटी सी कहानी के माद्धम से इस प्रस्ण का जबार ठूरते हैं कहानी में आप हमारे साथ अंद तक चुड़े रहे क्योंकि कहानी काफी इंटरेस्टिंग है कहानी सरल है लेकिन संदेश पुरद है लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो साथियों नीचे दिया गया बटन सब्सक्राइब का उसको आप दबा दें साथ में बेल आइकान भी दबाएं कि जैसे कि हम आँगे जो भी वीडियो बनाएं वो आप तक पहुँचें चलिए कहानी शुरू करते है एक किसान होता है और उसके तीन बेटे होते है तो किसान के बेटे जैसे जैसे बड़े होते है किसान अपने बच्चों के बारे में बेटों के बारे में सोंच कर बहुत ही चिंतित होता है क्योंकि उसके बच्चों ने उसके बेटों ने सब बुरी आदत ही अपना रखी है कोई भी अच्छी आदत नहीं है और किसान सोचता है कि जब मैं बूड़ा हो जाओंगा और ये बड़े हो जाएंगे तो किस तरह ये अपना जीवन आपन करेंगे तो वह उनको एक सीख देना चाहता वो अपने तीनों बेटों को जंगल में ले गया सबसे पहले वो अपने छोटे बेटे से कहता है और उसे एक छोटा सा पाओदा दिखाता है पाओदा ऐसा है कि जैसे कि अभी अभी किसी भीज से अंकुरित हुआ हो किसान कहता है कि तुम्हें इस पाओदे को उखारना है किसान का छोटा बेटा बड़ी ही आसानी से उस पौदे को उस सीडलिंग यानि कि अभी अभी जो अंकुरित हुआ है उसको इस तरह पकड़ता है और मसल देता धीरे से बड़े आराम से तोड़ देता है किसान अब अपने मजले बेटे से खायता है उसको एक पेड़ दिखाता है और वह पेड़ कम से कम 6-7 महने पुराना है और वह पेड़ काफी थोड़ा बड़ा है किसान मजले बेटे से बोलता है कि तुमको इस बेड़ को खाड़ना है किसान का बेटा पहले उसे एक हाथ से उखाड़ने का प्रयास करता है काफी कोशिस करता है लेकिन उस एक हांच से वह पौदा नहीं उकड़ता है फिर वह दोनों हांचों से कस के पकड़ के बड़ी तागत लगा के उसको उखार देता है किसान अब तीसरे बेटे के पास जाता है और उसे एक ऐसा पेड़ दिखाता है जो काफी पुराना है काफी बड़ा है किसान कहता है कि तुम्हें इस पेड़ को खारना है बड़ा बेटा कहता है अरे पिता जी क्यों मजाक करते हो क्या इस पेड़ को खारा जा सकता है किसान बोला क्यों तुमारे भाहियों ने तो इन पेड़ों को खार दिया बड़ा बेटा कहता अरे पिताजी जो हमारे भाहियों ने जो पेड़ों खारे हैं वो नए हैं उनकी जड़े ज़्यादा गहरी नहीं है लेकिन आप जिस पेड को खाडने को बोल ले हैं ये पेड काफी पुराना है और इसकी जड़ें भी काफी घहरी है काफी घहराई तक इसकी जड़े पहली हुए अब इस पेड को खाडना ना ममकिन है किसान बोला बेटा इसी तरह तुमने जो बुरी आदितें अपना रखी है तुम चाहो तो अभी उनको छोड सकते हो क्योंकि ये आदितें अभी नहीं है इनकी जड़ें अभी घहरी नहीं है लेकिन जैसे जैसे समय बीतेगा इस पेड की तरह तुमारी वो बुरी आदितें तुमारे अंदर काफी घहराई तक अपनी जड़ जमाग लेगी उसके बाद उन बुरी आदतों को छोड़ना बहुत मुश्किल होगा और तुमारा जीवन दुखदाई होगा किसान के वैटों को अपने पिता की बात समझ में आई उन्होंने समझा कि बुरी आदतों को जितनी जल्दी हो सके छोड़ देना चाहिए तभी वो छूटती है समय बीतने के बाद फिर उनको छोड़ना काफी मुश्किल होता तो दोस्तों अगर कहानी का संदेश आप तक पहुँचा हो कहानी अच्छी लगी हो तो अपने साथियों को अपने दोस्तों को सेर जरूर करें और हम चाहेंगे कि नव वर्ष में आप अच्छी आदतों को स्विकार करें उन पर चलें और जीवन में नित नई खुशियां पाएं इनी सुबकामनाओं के साथ फिर मिलते हैं एक नई कहानी में तब तक के लिए नमस्कार चल और चलते चलते ये दो बंक्तियां हे आती रहेंगी बाहारे हो हो जाती रहेंगी बाहारे दुनिया को देखो अपनी नजर से दुनिया ये कितनी हसी है हो हो आती रहेंगी बाहारे हे जाती रहेंगी बाहारे